Hello friends, welcome in my channel S P T triple nine. This is Vikas और ये एक्सेल का लेक्चर सेवन है जिसमें हम लोग Home Tab के editing group को पढ़ने वाले हैं। editing group एक्सेल के बहुत ही स्मार्ट और यूजफुल ऑप्शंस का कलेक्शन है जिसमें हम लोग across worksheet, fill series, clear formatting या फिर गो टू स्पेशल जैसे ऑप्शंस डिटेल में देखने वाले हैं। सो आइए सीधे चलते हैं एक्सेल में। तो editing group में सबसे पहले हमारे पास ऑटो सम है। ऑटो सम क्या है कि जैसे आपके पास कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं किसी रेंज में और आप इनको ऐड करना चाहते हैं, तो आप सिंपल इन्हें सेलेक्ट करके ऑटो सम पे एक बार क्लिक कर दीजिए, तो यहाँ लास्ट वाली सेल में इसका एडिशन आ जाएगा। बाकी इसको करने के और भी कई तरीके हैं। आप इक्वल साइन लगा के सम लिखिए, सम फंक्शन होता है जो नंबर्स को ऐड करने का काम करता है, तो आप इसमें सीधे नंबर सेलेक्ट कर सकते हैं, जितने भी नंबर आपको ऐड करने हैं, ब्रैकेट लगा के और ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए और एंटर कर दीजिए, तो ये सबको ऐड कर देगा। इस फॉर्मूले में जो इक्वल साइन का फॉर्मूला है सम में, आप फंक्शन जो लगाते हैं इसमें एक एक नंबर कॉमा करके दे सकते हैं, ये ऐसे भी नंबर्स को ऐड कर देगा और ब्रैकेट लगा के क्लोज कर दीजिए। लेकिन सम फंक्शन हम लोग तभी यूज़ करते हैं जब हमारे पास रेंज हो, तो हम एक साथ रेंज सेलेक्ट करते हैं। एक एक करके वैल्यू देना है तो वो काम हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं, हमें सम लगाने की ज़रूरत नहीं है। इक्वल साइन लगाया, नंबर सीधे सेलेक्ट किया, प्लस लगाया, फिर नंबर को सेलेक्ट किया, प्लस लगाया और फिर नंबर को सेलेक्ट किया। तो इस तरीके से यहाँ पे इनका एड्रेस आता जाता है। एड्रेस मतलब क्या है, हर सेल को आइडेंटिफाई करने के लिए उसका कॉलम नंबर और उसका रो नंबर लिखा जाता है। जैसे इसको हम जी थ्री कहते हैं तो जी थ्री, ऐसे ये जी फाइव और जी एट सीधे ऐड करके ओके कर देंगे, यानी एंटर, तो उसका एडिशन आ जाएगा। तो आपको सम लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। सम तब लगाते जब हमें सारी रेंज ऐड करनी। बाकी हम चाहें तो इसमें डायरेक्ट नंबर भी दे सकते हैं, जैसे five plus six plus seven ऐसे करके भी नंबर देते हैं, एंटर करते हैं तो ये एडिशन आ जाएगा। और इस तरीके से हम मैथमेटिकल कोई भी फार्मूला यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, बस हमें इक्वल साइन लगाना है। जैसे हमें 500 का 10% निकालना है तो मल्टीप्लाई करेंगे 10 और डिवाइड कर देंगे 100 से, तो ये फार्मूला हम सीधे लगा देंगे इक्वल साइन लगा के और एंटर करेंगे तो इसका रिजल्ट आ जाएगा। हमें डिवाइड करना है, हमें मल्टीप्लाई करना है तो हम सीधे यहाँ पे नंबर लिख करके कर सकते हैं। या फिर कहीं पे वैल्यू लिखी है, जैसे ये वैल्यू लिखी है, माइनस का साइन लगाया और इससे हमको ये माइनस करना है, तो हमने इसको सेलेक्ट किया, माइनस का साइन लगाया और इसको सेलेक्ट किया और एंटर कर दिया, तो ये माइनस कर देगा। तो इस तरह से हम डायरेक्टली यहाँ पे वैल्यूज़ में फार्मूला भी लगाते हैं और सम फंक्शन भी लगा सकते हैं और सम हम डायरेक्ट भी यहाँ से कर सकते हैं। ऑटो सम में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ और भी फंक्शंस हैं। ये फंडामेंटल फंक्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं पाँच। इसके अलावा और भी बहुत सारे फंक्शन हैं जो मोर फंक्शन से आपको मिलेंगे या फिर यहाँ फार्मूला टैब में आपको मिलेंगे। तो ये हम लोग आगे चल के पढ़ेंगे। यहाँ पे जो फंडामेंटल दिए हुए हैं चार पांच फंक्शंस, उनको पढ़ लेते हैं। जैसे एवरेज है इसके बाद, तो आपको लिखना है इक्वल साइन एवरेज, और ब्रैकेट लगा देना है और जिन नंबर का आपको एवरेज निकालना है उनको आपको सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए और एंटर कर दीजिए, तो इनका जो भी एवरेज है वो निकाल देगा। ऐसे ही आप इस रेंज में पता करना चाहते हैं कि मैक्सिमम नंबर कौन सा है, तो मैक्स फंक्शन लगाएंगे और इसको सेलेक्ट कर देंगे। ब्रैकेट क्लोज करेंगे तो ये बता देगा इसमें मैक्सिमम नंबर ये है। ऐसे ही हमें मिनिमम नंबर पता करना है तो हम यहाँ पे मिन लगाते हैं और ब्रैकेट लगा के रेंज को सेलेक्ट कर देते हैं, तो ये मिनिमम नंबर हमें बता देता है। और same to same count function है, इक्वल साइन लगा के हमें काउंट लिखना है और ब्रैकेट लगा के हमें बताना है कि यहाँ पे जो है नंबर कितने लिखे हुए हैं, तो ये इनको काउंट करके बता देगा कि आठ नंबर हैं, आप इनको काउंट कर सकते हैं। तो इस तरह से ये सम और ऑटो सम के फंक्शंस कंप्लीट कर लिए हमने। अब चलते हैं फिल वाले ऑप्शन को देखते हैं। तो हमारे पास फिल ऑप्शन है, उसके लिए हम यहाँ पे कुछ लिख लेते हैं। सबसे पहले हमने डेटा लिख लिया हुआ है एक्सपर्ट, तो हमने यहाँ पे एक डेटा लिखा हुआ है और हम जाएंगे सीधे फिल पे। फिल ऑप्शन फिल करने के लिए है वैल्यूज़ को, चाहे वो टेक्स्ट वैल्यू हो या फिर नंबर या फिर डेट वैल्यूज़, उनको अलग-अलग तरीके से स्मार्ट तरीके से फिलिंग हम लोग यहाँ से करते हैं। तो जैसे एक्सपर्ट को हम इसके ठीक ऊपर वाली सेल में फिल करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे जाएंगे फिल पे और अप पे क्लिक कर देंगे। ऐसे अगर हमें इसको राइट साइड में यहाँ पे करना है तो राइट साइड वाली सेल सेलेक्ट करेंगे और फिर राइट में जाके क्लिक कर देंगे, तो ये वाली वैल्यू एज इट इज़ यहाँ पे प्रिंट हो जाएगी, यानी कि डिस्प्ले होगी। तो चारों तरफ ऐसे हम वैल्यूज़ को फिल कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास फिल में अक्रॉस वर्कशीट है, तो इसका यूज़ क्या है, जैसे मान लीजिए ये वाली शीट में ये सारा डेटा लिखा हुआ है और ये डेटा एज इट इज़ आप शीट फाइव में ले जाना चाहते हैं या फिर किसी और शीट में ले जाना चाहते हैं, तो यहाँ पे उसी लोकेशन पे, उसी सेल एड्रेस पे जो यहाँ पे है वही यहाँ पे ऑटोमेटिक वो सेलेक्ट करेगा और वहाँ पे आ जाएगी। तो एक तरीका तो ये है कि हम यहाँ से कॉपी करें और यहाँ जाके पेस्ट कर दें, या फिर हमारे पास एक डायरेक्ट तरीका है अक्रॉस वर्कशीट का। तो आपको करना क्या है, स्टेप समझिएगा। डेटा को सेलेक्ट करना है, कंट्रोल बटन दबा के रखनी है और जिस शीट में ले जाना उस पर एक बार क्लिक कर देना है। फिर से सुनिए, डेटा को सेलेक्ट करना है, कंट्रोल बटन दबाना है और जिस शीट में ले जाना है उस पर एक बार क्लिक कर देना है। बस उसके बाद फिल पे जाइएगा, अक्रॉस वर्कशीट पे क्लिक करिएगा। अब क्या ले जाना है उस शीट में, तो ऑल मतलब सब कुछ जाएगा, सिर्फ कंटेंट ले जाना है, सिर्फ फॉर्मेटिंग ले जानी है। हमने कहा हमें सब कुछ ले जाना है, तो हम ओके कर देंगे। आप देख सकते हैं शीट फाइव में भी वो डेटा एज इट इज़ आ चुका है और शीट वन में तो ये है ही। इसके बाद हमारे पास सीरीज़ ऑप्शन है, तो सीरीज़ नंबर की सीरीज़ बनाने के लिए है, तो सीरीज़ बनाने का एक डायरेक्ट तरीका भी होता है। जैसे आपने यहाँ पे लिखा वन, आप बाहर क्लिक करिए, फिर इस वन को सेलेक्ट करके और यहाँ ये जो पॉइंट दिया है हल्का सा कट, इस पे आप पॉइंटर ले जाएंगे तो ये पॉइंटर का साइन चेंज होगा, ये प्लस ब्लैक कर बन जाएगा। और इस पे क्लिक करके आप इसे ड्रैग कर देंगे नीचे की तरफ तो आप देखेंगे ये वही नंबर को रिपीट कर दे रहा है। अब इसके बाद अगर आप यहाँ इस नंबर में सीरीज़ फिल करना चाहते हैं तो आप चाहें तो दो नंबर यहाँ पे टाइप करें और फिर दोनों को सेलेक्ट करें। उसके बाद जब ड्रैग करेंगे तो ये एक के डिफरेंस से वैल्यू को आगे बढ़ाएगा। तो जब आप दो नंबर टाइप कर देते हैं तो उन दोनों के बीच में जो डिफरेंस होता है उसको ये समझता है और उस डिफरेंस से वैल्यू को आगे बढ़ाता है। जैसे फाइव लिख दिया और टेन लिख दिया, तो अब दोनों वैल्यू के बीच में फाइव का डिफरेंस है, तो जब आप आगे जाएंगे तो ये फाइव के डिफरेंस से वैल्यू को आगे बढ़ाएगा। तो इस तरह से आप किसी नंबर की टेबल प्रिंट कर सकते हैं। बाकी इसी काम को करने का डायरेक्ट तरीका ऑप्शन के थ्रू भी है। आपने यहाँ पे लिखा टू, फिर बाहर क्लिक करके इसको सेलेक्ट करा और फिल पे गए, यहाँ सीरीज़ ऑप्शन पे क्लिक करिए। यहाँ देखिए पूछेगा कि सीरीज़ आपको रो में चाहिए या कॉलम में चाहिए, हमने कहा कॉलम में। स्टेप वैल्यू क्या रहे, हमने कहा दो, और स्टॉप वैल्यू कहाँ तक जाना है, हमने कहा ट्वेंटी तक जाना है। और लीनियर यहाँ पे ले रखा है, ओके कर देंगे तो ये टेबल प्रिंट कर देगा। यहीं पे जैसे हमने टू ले लिया और सीरीज़ पे जाते हैं, यहाँ सीरीज़ पे हम यहाँ सिलेक्शन में कॉलम ही रखते हैं। स्टेप वैल्यू यहाँ पे हम टू कर देते हैं, स्टॉप वैल्यू हम यहाँ पे मान लीजिए फिफ्टी कर देते हैं और यहाँ लीनियर की जगह ग्रोथ कर देते हैं। तो देखिए ग्रोथ क्या है, जो नंबर है उसमें मल्टीप्लाई करता है और जो नेक्स्ट नंबर आएगा फिर उसमें इस नंबर को मल्टीप्लाई करेगा। तो आप देख सकते हैं टू को टू से मल्टीप्लाई करेगा फोर, फिर फोर को टू से करेगा एट, फिर एट को टू से करेगा सिक्सटीन, फिर सिक्सटीन को टू से करेगा थर्टी टू। तो ये ग्रोथ है कि जो नंबर आपने दिया है उसको मल्टीप्लाई करके आगे बढ़ाता है वैल्यू को। और ऐसे ही हमारे पास सीरीज़ में यहाँ डेट ऑप्शन भी है, तो डेट में आप डे, वीक डे, मंथ या ईयर बढ़ाना चाहते हैं किसी डेट में, तो आइए हम यहाँ पे एक डेट दे देते हैं। हमने दिया वन टू और टू थाउजेंड ट्वेंटी। इस डेट को आप सेलेक्ट करिए और जितने एरिया में आपको डेट फिल करनी है उतना एरिया सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे यहाँ तक हमें डेट फिल करनी है। इसके बाद हम फिल ऑप्शन पे जाएंगे, सीरीज़ पे जाएंगे, डेट सेलेक्ट करके हम बता देंगे डे में हमें सीरीज़ बनानी है कि मंथ में बनाना है कि ईयर में बनाना है। तो हमने डे पे क्लिक कर दिया, ओके। तो आप देखेंगे यहाँ पे one two three four five series बन चुकी है। इसी में या फिर दूसरी जगह हम मंथ की सीरीज़ बनाना चाहते हैं तो हम यहाँ मंथ पे क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे। तो आप देखेंगे डेट वही है लेकिन मंथ चेंज हो रहा है इस बार, दो से तीन चार पाँच सीरीज़ बना रहा है। और यही चीज़ हम ईयर के साथ कर सकते हैं। हम यहाँ पे ईयर लगा देंगे तो ईयर चेंज होगा। देखिए twenty one, twenty two, twenty three की सीरीज़ बनती चली जा रही है।
डे और मंथ सेम है। और यहाँ पे वीक डे आप कर सकते हैं, तो वीक डे जैसे ही आप करेंगे तो इस पे देखेंगे डेट चेंज हो रही है, वन टू यहाँ पे नहीं, उसके बाद three four five six seven, उसके बाद एट और नाइन मिसिंग है, फिर ten eleven twelve thirteen fourteen, फिर फिफ्टीन और सिक्सटीन मिसिंग है। तो यूएसए में जो फॉर्मेट है वीक डे का, वीक डे का मतलब होता है हफ्ते में वो दिन जिस पे वर्किंग होती है, उनको वर्किंग डे आप कह सकते हैं। तो फॉरेन में क्या होता है कि सैटरडे संडे ऑफ होता है और फाइव डेज ही वीक डे होता है, यानी वर्किंग डे। तो उसी हिसाब से ये सॉफ्टवेयर में दिखाता है कि यहाँ से देखिए सेवन तक है और एट और नाइन सैटरडे संडे होगा, उसको उसने ऑफ दिखा दिया और फिर उसके बाद जो वर्किंग डेज हैं उनको इसने दिखाया हुआ है। फिर दो दिन का यहाँ पे गैप मिलेगा सैटरडे संडे और उसके बाद फिर आगे बढ़ाएगा। तो ये चीज़ वीक डे कहलाती है, तो यहाँ पे प्रिंट करता है। तो इस तरह से सीरीज़ के ये सारे इंपॉर्टेंट ऑप्शन यहाँ पे कंप्लीट हो जाते हैं। इसके बाद देखते हैं justify ऑप्शन है फिल के अंदर, यहाँ पे देखेंगे justify. justify को समझने के लिए यहाँ पे हमने एक डेटा तैयार किया है, देखिए इसको हमने सेलेक्ट किया। आप यहाँ पे देखिए कि कॉलम जो हमने लिया है उसका अपना साइज फिक्स है, सितंबर मैक्सिमम वैल्यू है उसके बराबर, बाकी कुछ वैल्यू ऐसी भी हैं जो छोटी हैं। तो जब आप justify करते हो तो ये कोशिश करता है कि हर सेल की वैल्यू को इक्वल कर दिया जाए। तो जहाँ पे वैल्यू कम है तो वो दो सेल की वैल्यू मिक्स करके एक में कर देता है। जैसे मार्च और अप्रैल उसने सात कर दिया, मई और जून उसने सात कर दिया, जुलाई और अगस्त उसने सात कर दिया हुआ है। ताकि ये कोशिश करके ये करता है कि justify कर सके, लेफ्ट और राइट से वैल्यू बराबर कर सके। तो बराबर हो तो नहीं पाती है, लेकिन फिर भी वो एक कोशिश करता है। तो इस तरीके से ये यहाँ पे एडजस्ट कर देता है। अगर कॉलम का साइज़ आप और बढ़ा दें, मान लीजिए हमने कॉलम का साइज़ इतना बढ़ा दिया तो अभी भी स्पेस फ्री है, तो ये क्या करेगा, यहाँ से वैल्यू को उठा के इस सेल में वैल्यू को एडजस्ट करेगा और फिल करने की कोशिश करेगा इस सेल को। तो देखिए क्या होता है justify पे, तो ये और जनवरी फरवरी और मार्च को मिक्स कर देगा। यहाँ पे अप्रैल मई जून जुलाई चार मंथ इसमें उसने ऐड कर दिए हुए हैं। तो इस तरह से एडजस्ट करने की कोशिश करता है, जो आपकी रेंज है सेल की उसके साइज़ के हिसाब से डेटा को फिल करने की कोशिश करता है। इसके बाद हमारे पास flash फिल है, तो flash फिल काफ़ी स्मार्ट ऑप्शन है। देखिए क्या है flash फिल देखने के लिए हमने ये डेटा यहाँ पे लिखा है। देखिए इधर हम यहाँ पे विकास लिखते हैं। हम क्या चाहते हैं कि हमारे लेफ्ट साइड में एक कॉलम है, उसमें नेम लिखा हुआ है, उसके बाद कुछ एक सिंबल बना है, फिर वैल्यूज़ लिखी हैं। तो इस डेटा में से हमें सिर्फ अल्फ़ाबेट वाला पार्ट निकालना है और बाकी नहीं चाहिए। तो एक एक करके सबसे यहाँ पे राइट करना पड़ेगा। तो flash फिल इस काम को आसान कर देता है। फर्स्ट वाले सेल में जितना पार्ट आपको चाहिए टेक्स्ट वाला, उस पैटर्न को आप इधर लिख लीजिए, जैसे हमने विकास को लिख लिया, और नीचे की तरफ ड्रैग कर दीजिए, तो वही यहाँ पे रिपीट हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है, तो यहाँ वही flash फिल का ऑप्शन आ जाएगा, इस पे आप क्लिक कर दीजिएगा। तो ये देखिए यहाँ से क्या करेगा, जो टेक्स्ट वाला पैटर्न है वो निकाल करके यहाँ रख देगा।
अब यहाँ पे जब आप किसी वैल्यू को ड्रैग करते हैं तो ऑप्शन यहाँ पे और देखिएगा, जैसे वन लिखा है, इसको हमने नीचे की तरफ ड्रैग किया तो अब यहाँ पे ऑप्शंस जो आते हैं, कॉपी सेल का मतलब कॉपी कर दिया इसने, fill series पे क्लिक कर देंगे तो यहीं से सीरीज़ प्रिंट कर देगा वन टू थ्री फोर की। फॉर्मेटिंग ओनली कॉपी करनी है, फिल फॉर्मेटिंग ओनली, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए वैल्यू हटा दिया उसने, सिर्फ फॉर्मेटिंग रखी है क्योंकि हमने कहा फॉर्मेटिंग रखो। अगर फिल विदाउट फॉर्मेटिंग कर दें तो देखिए क्या होता है कि वैल्यू को कॉपी कर दिया लेकिन उसकी फॉर्मेटिंग लेके नहीं आया आगे। तो आप किसी भी वैल्यू को इस तरह से भी प्रिंट कर सकते हैं। बाकी सीरीज़ प्रिंट करनी है तो हमने आपको बताया सीरीज़ प्रिंट करेगा, साथ में फॉर्मेटिंग भी रहेगी। इसके बाद सेलेक्टेड एरिया को डिलीट करने के यहाँ पे क्लियर करने के ऑप्शन है, मैं पहले भी इसको पढ़ा चुका हूँ। क्लियर ऑल से सब कुछ हट जाएगा यहाँ से। क्लियर फॉर्मेट का मतलब इसकी फॉर्मेटिंग चली जाएगी लेकिन डेटा बना रहेगा। ऐसे ही कमेंट लगाने का ऑप्शन होता है तो कमेंट आप हटा सकते हैं या सिर्फ कंटेंट हटाना है, फॉर्मेटिंग रखनी है, हाइपरलिंक लगा हुआ है तो वो हटाना है। तो ये सारे ऑप्शन हम लोग आगे सीखेंगे, कमेंट कैसे लगती है, हाइपरलिंक कैसे लगता है, तो वो लगा हुआ है तो उसको यहाँ से हटा सकते हैं। इसके बाद हम चलेंगे go to special, find, replace, go to, ये तो पुराने ऑप्शन है। किसी चीज़ को ढूंढना है तो आप यहाँ पे टाइप करके ढूंढ सकते हैं। मैच केस स्मॉल और कैपिटल मैच करा के आपको सर्च कराएगा। शीट में ढूंढना है या फिर पूरी वर्कबुक में ढूंढना है तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। रो बाई ढूंढना है या फिर कॉलम बाई ढूंढना है। रो आप सेलेक्ट करते हैं तो एक एक रो सेलेक्ट करके चेक करेगा, फिर उसके बाद दूसरी रो में, फिर तीसरी रो में। और अगर कॉलम वाइज चेक करेंगे तो फर्स्ट कॉलम में चेक करेगा, फिर सेकंड में, फिर थर्ड में, ऐसे चेक करता है। और इसके अलावा फॉर्मेटिंग के हिसाब से भी सर्च कर सकते हैं कि मान लीजिए हाई तो सर्च करना है लेकिन कोई पर्टिकुलर फॉर्मेट वाला सर्च करना है, उसका फॉन्ट जिसका एरियल ब्लैक हो या एजेंसी एफ बी हो या फिर साइज़ उसका फोर्टीन हो, ऐसा हाई सर्च करना है जिसका साइज़ फोर्टीन हो और जिसमें फॉन्ट लगा हुआ है एजेंसी एफ बी, तो इस हिसाब से भी सर्च कर सकते हैं फॉर्मेटिंग के हिसाब से। ऐसे ही हमारे पास रिप्लेस ऑप्शन है, किसी डेटा को दूसरे डेटा से चेंज करना या उसकी फॉर्मेटिंग चेंज करना, उसका साइज़ चेंज करना, कई जगह पे लिखा हुआ है। तो यहाँ पे हाई लिखेंगे, जो फॉर्मेटिंग है वो ले लेंगे और यहाँ पे हाई लिख देंगे और जिस फॉर्मेटिंग में करना है वो ले लेंगे और ओके कर देंगे यहाँ जाके। तो सभी जगह उठा करके क्या करेगा, वो फॉर्मेटिंग बदल देगा। तो हमें जो चेंज करना है रिप्लेस कर सकते हैं। ऐसे ही गो टू ऑप्शन है, ये भी पता होगा आपको। यहाँ पे किसी भी सेल में जाने के लिए उसका आप एड्रेस सीधे लिखिए, जैसे हमने यहाँ पे लिखा एच फाइव और ओके किया तो आप देख सकते हैं ये एच फाइव है, ये फाइव रो नंबर एच, तो ये सीधे यहाँ पे जंप कराएगा। बाकी ये काम आप यहाँ से भी कर सकते हैं। ये नेम बॉक्स है, यहाँ पे एक बार क्लिक करिएगा तो ये सेलेक्ट होगा और यहाँ पे सीधे टाइप करिएगा जिस सेल में जाना है और एंटर कर दीजिएगा तो सीधे वहाँ जंप कर जाएंगे।
तो आइए गो टू स्पेशल पे चलते हैं। उसके लिए हम इसको सेलेक्ट करके इसकी फॉर्मेटिंग हटा देते हैं, यहाँ से क्लियर फॉर्मेट कर देते हैं। डेटा हमारे पास रहेगा, जो भी फॉर्मेटिंग, बोल्ड, इटैलिक, अलाइनमेंट सब कुछ इससे क्लियर हो गया है। गो टू स्पेशल देखिए यहाँ पे क्या है, एक बड़ा ऑप्शन है, इसमें बहुत सारे ऑप्शन है। तो सबसे पहला ऑप्शन कमेंट का आता है। तो इस डेटा में जहाँ जहाँ पे कमेंट लगी होगी वो हाईलाइट हो जाएगी। फिलहाल तो कोई कमेंट लगी नहीं है तो हम लगा के देखते हैं। कमेंट लगाने के तरीके तो यहाँ पे भी हैं, कई सारे तरीके हैं। यहाँ राइट क्लिक करके सीधे लगाते हैं। राइट क्लिक करिएगा और यहाँ इंसर्ट कमेंट पे क्लिक करके कुछ भी लिख दीजिएगा। हम कुछ भी इसके बारे में स्पेशल लिख सकते हैं। जैसे हमने इस पे कुछ कमेंट लगाना चाहा, हमने राइट क्लिक किया और इंसर्ट कमेंट पे जाके इस पे कुछ कमेंट लगा दी। तो आप देखेंगे हल्का सा हाईलाइट तो हो रहा है, लेकिन बहुत सारी कमेंट है और उसमें हमें एक साथ हाईलाइट करना है, स्पेशल कुछ चेंजेस करने हैं। तो हम डेटा को सेलेक्ट करेंगे पूरा और उसके बाद गो टू स्पेशल पे जाएंगे और यहाँ से कमेंट को सेलेक्ट करके ओके कर देंगे। तो आप देखेंगे जिसमें जिसमें कमेंट लगी है वो हाईलाइट हो जाएगा और उस पर आप जो कलर देना चाहें दे सकते हैं ताकि वो हाईलाइट हो सके अलग से। तो कमेंट्स को डायरेक्टली सेलेक्ट करने के लिए गो टू स्पेशल यूज़ कर सकते हैं। ऐसे ही सिलेक्टेड एरिया में जो कांस्टेंट वैल्यूज़ हैं, कांस्टेंट का मतलब आप यहाँ पे क्लिक करिए गो टू स्पेशल और कांस्टेंट पे क्लिक करके ओके कर दीजिए। तो कांस्टेंट में जैसे आप क्लिक करेंगे तो देखिए कई तरह की चीज़ें यहाँ पे निकल करके आ रही हैं, नंबर या टेक्स्ट या लॉजिकल वैल्यू या एरर। तो आप ओके करिए यहाँ पे कांस्टेंट में, तो आप देखेंगे जो कांस्टेंट वैल्यूज़ हैं, जैसे ये कांस्टेंट वैल्यू नहीं है, ये फॉर्मूले से आई हुई वैल्यू है, इन पे फार्मूला लगा हुआ है, हमने इसको इससे माइनस किया था तब ये वैल्यू आई थी, लेकिन ये डायरेक्ट लिखी हुई वैल्यू है, इनको कांस्टेंट वैल्यू कहते हैं, चाहे वो टेक्स्ट हो और चाहे वो नंबर हो। तो इनको हाईलाइट कर देगा और जो यहाँ पे फॉर्मूले से आई हुई वैल्यू है उनको इसने नहीं सेलेक्ट किया हुआ है। तो इसको आप अलग से हाईलाइट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, जो कांस्टेंट वैल्यू है। ऐसे ही आप यहाँ फार्मूलाज में जाएंगे तो आपको सिर्फ नंबर सेलेक्ट करने हैं या सिर्फ आपको एरर सेलेक्ट करनी है। नंबर वाला कॉलम हमने लिया तो देखो फार्मूला जहाँ पे लगा है और सिर्फ नंबर वाली वैल्यूज़ हैं उनको हाईलाइट कर देगा। कई बार एरर आ जाती है कुछ कॉलम्स में, कई जगह एरर हो जाती है। जैसे हमने यहाँ पे नंबर ऐड किया और गलती से यहाँ पे कोई टेक्स्ट आ जाए तो आप देखेंगे यहाँ पे एरर आ जाएगी। ऐसे ही यहाँ पे कोई टेक्स्ट आ गया गलती से तो यहाँ एरर आ जाएगी। तो सिलेक्टेड एरिया में कहाँ कहाँ पे एरर है उस एरर को फाइंड आउट करना है या एक साथ सेलेक्ट करना है, कुछ सेटिंग लगानी है उसमें, तो आप यहाँ फार्मूला में जाएंगे और इन सब को हटा देंगे टिक, और सिर्फ एरर पे रहेगा टिक और ओके कर देंगे। तो आप देखेंगे ये दोनों हाईलाइट हो जाएंगे। इनको आप कलर लगा के हाईलाइट कर सकते हैं कि कहाँ कहाँ पे एरर आई हुई है।
इसके बाद गो टू स्पेशल में हमारे पास ब्लैंक है, ब्लैंक और करंट रीजन है। तो ब्लैंक में देखिए जैसे बीच में कोई सेल यहाँ पे ब्लैंक है, हमने इसको डिलीट कर दिया, ऐसे ही इसको डिलीट कर दिया और यहाँ पे हो सकता है ये वाला भी डिलीट कर सकते हैं हम। अब इस एरिया को सेलेक्ट करते हैं और ये पता करना है कि कहाँ कहाँ पे ब्लैंक सेल है, तो आप सीधे गो टू स्पेशल पे जाएंगे और यहाँ पे ब्लैंक पे क्लिक करके ओके कर देंगे। तो ये सिर्फ ब्लैंक सेल को हाईलाइट कर देगा कि यहाँ यहाँ ब्लैंक है, आप कलर दे सकते हैं, ब्लैंक हाईलाइट हो जाएगा। ऐसे ही हमारे पास एक ऑप्शन है यहाँ पे रीजन सिलेक्शन का। तो रीजन का मतलब क्या होता है, आपने यहाँ कर्सर रखा है तो ये पूरा डेटा का ये जो एरिया है जो एक दूसरे से कनेक्टेड है, इस पूरे को हम एक रीजन कहेंगे। ऐसे ही मान लीजिए इसको हमने कॉपी किया यहाँ पे और यहाँ पे पेस्ट किया, तो ये एक दूसरा रीजन है, यहाँ पे भी डेटा है। तो इस यहाँ पे आप कंट्रोल ए करेंगे तो ये एक सेलेक्ट हो जाएगा रीजन। ऐसे यहाँ पे कर्सर किसी सेल में रखा होगा, कंट्रोल ए करेंगे तो ये पूरा एक रीजन सेलेक्ट हो जाएगा। इसको हम रीजन या एरिया कहते हैं। ऐसे ही यही काम करने के लिए गो टू स्पेशल में भी है, तो हम यहाँ पे जाके करंट रीजन पे क्लिक करेंगे तो ये उस पूरे एरिया को सेलेक्ट कर लेगा। तो ये काम हम कंट्रोल ए से भी डायरेक्ट करते हैं, वहाँ से भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे करंट एरे है, तो करंट एरे एरे फंक्शंस होते हैं एक्सेल में। इसमें कई सारी चीज़ें ऐसी भी हैं जो अभी हम लोगों ने इसमें कोर्स में कवर नहीं की हैं, तो जैसे जैसे कवर होती जाएंगी आपको समझ में आता जाएगा। करंट एरे मतलब एरे जो फार्मूला होता है उसको सेलेक्ट करने के लिए है। तो एरे फार्मूला या एरे फंक्शन पढ़ेंगे तो आप देखेंगे वहाँ पे कि एरे फंक्शंस को हम यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं सीधे, जहाँ जहाँ पे लगा होगा एरे फंक्शन ये उसको सेलेक्ट कर लेगा, या उस फंक्शन से रिलेटेड जो वैल्यूज़ होंगी उनको सेलेक्ट कर लेगा। ऐसे ही ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने के लिए होता है। तो ऑब्जेक्ट क्या है, जैसे यहाँ पे आप इंसर्ट करिए, इनको हम लोग यहाँ पे ऑब्जेक्ट बोल रहे हैं, तो ये हमने तीन बना रखे हैं और ऐसे बहुत सारे हो सकते हैं। आपको एक साथ इन सभी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है तो आप कंट्रोल के साथ एक एक करके सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर गो टू स्पेशल में जाइए, ऑब्जेक्ट पे क्लिक करिए और ओके कर दीजिए, तो ये एक साथ सारे सेलेक्ट हो जाएंगे। जो भी चेंजेस करने आप कर सकते हैं। टैब बटन से एक से दूसरे में शिफ्ट भी कर सकते हैं। देखिए सिलेक्शन यहाँ पे शिफ्ट हो रहा है, एक से दूसरे में जा रहा है, तो आप टैब से एक दूसरे में जा सकते हैं। शिफ्ट टैब से आप बैकवर्ड सिलेक्शन कर सकते हैं। इसके बाद गो टू स्पेशल में रो डिफरेंस और कॉलम डिफरेंस है। तो देखिए क्या होता है, इसके लिए हमने एक डेटा यहाँ पे बना रखा है। रो डिफरेंस का मतलब है कि यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे, हर रो में जैसे ये वाली एक्स की रो है, इसमें वैल्यूज़ रखी हुई हैं, तो ऑलमोस्ट सारी वैल्यू सेम है, एक दो वैल्यू अलग है। ऐसे ही सेकंड वाले में भी सारी सेम है, एक दो वैल्यू डिफरेंट है। तो यही हमें पता करना है कि हर रो में कौन-कौन सी वैल्यू है जो डिफरेंट हैं, अलग हैं। तो हम यहाँ पे जाएंगे, कंट्रोल जी करके भी हम जा सकते हैं, शॉर्टकट की है कंट्रोल जी, और यहाँ पे स्पेशल मिल जाएगा, तो यहाँ से आप वहीं पहुँच जाएंगे गो टू स्पेशल में। और यहाँ से रो डिफरेंस पे क्लिक करके ओके कर देंगे। तो इसमें देखिए कि इस वाली रो में 56 डिफरेंट है, इस वाली रो में 90 और इस वाली रो में 34 और 32 डिफरेंट है, बाकी सारी वैल्यू सेम है।
ऐसे ही हम इस पे सिलेक्शन करेंगे और कंट्रोल जी और स्पेशल पे चले जाएंगे। यहाँ पे हम कॉलम डिफरेंस को सेलेक्ट करके ओके कर देंगे तो यहाँ पे दिखा देगा कि हर कॉलम में कौन सी वैल्यू डिफरेंट है। जैसे इस कॉलम में 5, 55 और ये 4 5, ऐसे ही 55, 44 और 6 और 60, ये यहाँ पे डिफरेंट है हर कॉलम में। इसके अलावा हमारे पास गो टू स्पेशल में प्रेसिडेंस और डिपेंडेंस वैल्यूज़ हैं। ये भी डेटा टैब में ऑप्शन, सॉरी फार्मूला टैब में ऑप्शन आता है प्रेसिडेंस वैल्यूज़ और डिपेंडेंस वैल्यूज़ को फाइंड आउट करने के लिए। प्रेसिडेंस और डिपेंडेंस क्या है, जैसे ये वैल्यूज़ हैं, इनको हमने ऐड करके इनमें से कुछ वैल्यू उठाई और उनको ऐड करके 12 बना दिया। कौन कौन सी वैल्यू ऐड है, एच थ्री, जे थ्री और एल थ्री। ये एच थ्री है, ये जे थ्री है और ये एल थ्री है। तो 6, 4 और 2 ये तीनों इसमें ऐड होकर के रखी हुई हैं। तो इसको हम बोलेंगे प्रेसिडेंट वैल्यू और इनको बोलेंगे डिपेंडेंट वैल्यू। तो यहाँ से हाईलाइट कर सकते हैं कि इस पूरे एरिया में, जैसे हमने इसको सेलेक्ट कर लिया और हमें पता करना है कि यहाँ पे कौन सी वैल्यू प्रेसिडेंस वैल्यू है और कौन सी डिपेंडेंट वैल्यू है। तो प्रेसिडेंस वैल्यू पे हम क्लिक करेंगे तो ये बता देगा कि किस वैल्यू की प्रेसिडेंस वैल्यू है यहाँ पे। तो यहाँ पे दिखा रहा है कि थ्री, सॉरी, टू, फोर और सिक्स इनकी प्रेसिडेंस वैल्यू है। तो ये भी हम लोग आगे सीखने वाले हैं क्या होता है प्रेसिडेंस और क्या होता है डिपेंडेंस वैल्यू। ऐसे ही लास्ट सेल एक ऑप्शन है यहाँ पे, तो लास्ट सेल पे क्लिक करेंगे तो इस एरिया में, इस शीट में जो लास्ट सेल होगी जहाँ पे आपने वर्किंग की होगी वो यहाँ पे हाईलाइट होगी। जैसे देखिए कि यहाँ पे हमने कुछ वर्क किया होगा या कुछ टाइप किया था, यहाँ पे लास्ट सेल आ गई है। ऐसे ही मान लीजिए इस शीट में हमने यहाँ पे कुछ टाइप कर दिया तो ये लास्ट सेल है, हम इसको डिलीट कर भी देंगे तब भी यही लास्ट सेल है, वर्किंग सेल। अगर हम कहीं पे भी कर्सर रखें और ये पता करना चाहते हैं कि हमारी शीट की जो लास्ट सेल है वो कहाँ है, तो हम इस पर क्लिक करके ओके कर देंगे। तो अगर वो सेल होगी तो आ जाएगी, अदरवाइज़ कोई और सेल होगी तो वो हाईलाइट हो जाएगी। लास्ट सेल यही है। इसके बाद हमारे पास एक ऑप्शन यहाँ पे है विजिबल सेल्स ओनली का। अब ये क्या है, कई बार कॉलम जो होते हैं या डेटा जो होता है वो हिडन होता है, सब टोटल लगा के हाइड कर देते हैं या फिर हम लोग फिल्टर लगा के हाइड करते हैं, या फिर हाइड करने का तरीका हमने यहाँ से सीखा था, ऐसे भी हाइड होता है। डायरेक्ट से हाइड करने का तरीका क्या है, कॉलम पे क्लिक करिए और उसको ऐसे लेफ्ट में ड्रैग करते चले जाइए, जितने कॉलम को आप एक साथ चाहें हाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये कॉलम एक साथ हाइड हो जाते हैं। ये देखिए यहाँ पे इतने कॉलम हाइड हो गए। अब यहाँ पे मान लीजिए कोई डेटा लिखा है और हम उसको कॉपी कर रहे हैं, तो इतना डेटा हम यहाँ पे कॉपी करेंगे कंट्रोल सी से और यहाँ पेस्ट करेंगे, तो आप देखेंगे कि जो डेटा हिडन था वो भी यहाँ पे कॉपी होके आ गया है। तो कई बार हम ऐसा चाहते हैं कि जो डेटा हिडन है वो यहाँ पे कॉपी ना हो, सिर्फ जो विजिबल डेटा है वो यहाँ पे कॉपी होकर के आए। तो हम इसको सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे जाते हैं गो टू स्पेशल पे और यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं विजिबल डेटा।
विजिबल सेल्स ओनली और ओके कर देते हैं। तो सिर्फ वो सेल यहाँ पे सेलेक्ट होती हैं जो विजिबल है। अब हम इस पर कॉपी करके और यहाँ पेस्ट कर देते हैं, तो जितनी विजिबल थी सिर्फ वो पेस्ट होकर के आई हैं। डिफरेंस आप देख सकते हैं और आसानी से समझ सकते हैं। इसी तरह से गो टू स्पेशल में कंडीशनल फॉर्मेटिंग और डेटा वैलिडेशन को भी सेलेक्ट करने का ऑप्शन है कि इस शीट में सेलेक्टेड एरिया में कहाँ कहाँ कंडीशनल फॉर्मेटिंग लगी है वो आपको पता करना है, तो सेलेक्ट करके ओके कर देंगे तो ये सेलेक्ट करके दिखा देगा कहाँ कहाँ कंडीशनल फॉर्मेटिंग लगी है। और ऐसे ही डेटा वैलिडेशन जहाँ जहाँ लगा होगा तो ये भी हाईलाइट कर देगा कि कहाँ कहाँ पे डेटा वैलिडेशन लगा हुआ है। तो ये ऑप्शन भी हम लोग आगे पढ़ेंगे, कंडीशनल फॉर्मेटिंग पढ़ चुके हैं। तो ये गो टू स्पेशल के ऑलमोस्ट सारे इंपॉर्टेंट ऑप्शंस हमने यहाँ पे देख लिए हुए हैं जो ज़्यादा यूज़ होते हैं। सॉर्ट और फिल्टर ऑप्शन ये भी हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं, हम लोग को डेटा में मिलेंगे। फिर से देखिए सॉर्ट और फिल्टर ऑप्शन है, तो शॉर्ट तरीके से डायरेक्ट करने के लिए इन्होंने यहाँ पे दे दिया है, बट एक्चुअल प्लेस उनका वहीं है, तो हम लोग वहीं पे पढ़ लेंगे क्योंकि यहाँ पढ़ेंगे तो फिर वहाँ दोबारा पढ़ना है और ये वीडियो ऑलरेडी इतना बड़ा हो रहा है, तो इसलिए हम इसको फिर वहीं पे पढ़ते हैं। So guys, that's all for this lecture. If you have any doubt or question, then you can contact. Thanks for watching.